हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. आज की बहुत ही सिंपल और बहुत ही इजी और जल्दी बनने वाली रेसिपी लेके आया हूँ। मतलब कि आप इसे बहुत ही कम चीज़ों से बहुत ही ज़्यादा क्वांटिटी बना सकते हो। मतलब कि एक गिलास दूध से हमने यहाँ पे एक किलो बर्फ़ी बनाई है। दूध एक गिलास से ज़्यादा का यूज़ नहीं होगा, बिल्कुल घर में रखे हुए सामान से ही हमने इसको बनाया है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए फिर बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है, हमें यहाँ पे एक कप डेसिकेटेड वाला कोकोनट पाउडर चाहिए होगा और इसे हमें मिक्सी में डालना है। ये देखिए मिक्सी वाला जो जार है वो इसके अंदर हमें डाल देना है और उसके बाद इसके अंदर हम थोड़े से ड्राई फ्रूट वगैरह भी डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से काजू लिया है। काजू या बादाम जो मर्जी आप डालना चाहे डाल सकते हैं या दोनों डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे काजू 50 ग्राम के करीब लिया है और 50 ग्राम ही यहाँ पे हमने जो मगज बीज होता है शीट्स, वाटरमेलन शीट्स, वो मैंने यहाँ पे लिया है 50 ग्राम। दोनों को अच्छे से डालने के बाद इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेना है। आप इसके अंदर कोई और चीज़ भी डाल सकते हो या फिर कोई चीज़ आपके पास नहीं है तो स्किप भी कर सकते हो। ये देखिए अब इसको हमने पीस के एक बार निकाल लिया है बाउल में। इसे छानने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसको दरदरा ही रखना है और ऐसे ही हमें एक दानेदार वाला टेक्सचर रखना है, तो इसलिए छानने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर आपके पास कोई मोटी वाली छाननी हो तो छान भी सकते हैं। ये देखिए अब इसको पीस के हमने रेडी कर लिया है, साइड में रखते हैं इसको। अब एक यहाँ पे कढ़ाई लिया है जिसके अंदर हमें चाहिए एक गिलास यानी कि एक कप दूध चाहिए होगा हमें। एक गिलास दूध ले सकते हैं या फिर एक कप दूध ले सकते हैं। यहाँ पे नॉर्मली वही वाला दूध है जो आपके सभी के घरों में आता है। उसके बाद हमें यहाँ पे चाहिए होगा आधा कप गुड़। मैंने गुड़ का पाउडर यूज़ किया है, आप चाहो तो नॉर्मल वाला जो गुड़ होता है उसको कद्दूकस करके इसके अंदर डाल सकते हो। आप चाहो तो चीनी भी इसके अंदर डाल सकते हो, चीनी भी डाल सकते हो तो आधा कप चीनी या फिर आधा कप गुड़ डाल सकते हो। दोनों में से आप चाहो दोनों मिक्स करके भी डाल सकते हो। बस इसको एक बार अच्छे से आ, मिक्स करना है। इसको ना तो उबालना है ना तो कुछ करना है, बस सिर्फ गुड़ को मेल्ट करना है। तो हमारा जो गुड़ है बिल्कुल अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। और उसके बाद दूसरा पैन हम यहाँ पे एक रखेंगे और इसके अंदर जो हमने पाउडर पीस के रखा है ना, वो पाउडर हम इसके अंदर डालेंगे और थोड़ा सा इसको हम रोस्ट करेंगे, मतलब कि थोड़ा सा भूनेंगे। ये थोड़ा सा टेस्ट बढ़ाने के लिए ऐसा किया जाता है। वैसे अगर आप इसे नहीं भी भूनेंगे तब भी हमारी बर्फ़ी बन जाएगी, लेकिन इससे थोड़ा हमारी बर्फ़ी टेस्टी बनेगी, तो इसीलिए थोड़ा सा इसको भून लेंगे क्योंकि काजू है, मगज है इसके अंदर और कोकोनट है, थोड़ा सा हल्का सा सुनहरा कलर आने तक का हमें इसको भून लेना है। आप इसके अंदर चाहो तो मिल्क पाउडर भी मिक्स कर सकते हो या फिर तिल का पाउडर भी मार्केट में आता है तो वो भी आप यूज़ कर सकते हो, या फिर तिल को भी ऐसे ही आप डाल सकते हो बिना ग्राइंड किए। मतलब कोई भी चेंजेस इसके अंदर आप करना चाहेंगे तो हो जाएगा। अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है, कोई चीज़ चेंज करना है तो आप कर सकते हैं। अच्छे से भूनना है दो तीन मिनट तक, जब तक कि इस तरह से हल्का सा कलर ब्राउन ना हो जाए तब तक भूनना है। अब इसको साइड करेंगे और ये जो दूध है इसको हम यहाँ पे रखेंगे। और गुड़ तो हमने इसके अंदर डाल दिया तो चीनी वगैरह डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि गुड़ काफ़ी मीठा होता है। अब उसके बाद ये जो पाउडर है सारा वो हम इसके अंदर डाल देंगे और अच्छे से मिक्स करके इसको हम पकाएंगे तीन से चार मिनट तक।
तीन से चार मिनट जब तक कि ये बिल्कुल सेट होने के लिए बर्फ़ी की तरह रेडी ना हो जाए, तब तक हमें इसको पकाना है। इसमें हमने कोई घी वगैरह का यूज़ नहीं किया, लेकिन लास्ट में अगर आप चाहें तो एक चम्मच घी इसके अंदर डाल सकते हैं, थोड़ा सा अच्छा टेस्ट के लिए या टेस्ट बढ़ाने के लिए डाला जाता है। अच्छे से पहले इसको हम पका लेते हैं, फिर लास्ट में देखेंगे, अगर घी ज़रूरत लगेगी तो हम डाल देंगे इसके अंदर। ये देखिए अब इसको हम जैसे जैसे मिक्स करते जाएँगे, ये गाढ़ा होता जाएगा और बिल्कुल ये एकदम डो की तरह बन जाएगा। मतलब कि इसे हमें गाढ़ा ही करना है और बिल्कुल जैसे बर्फ़ी सेट होने वाली होती है ना, वैसे हमें इसको करना है। तो ज़्यादा टाइम तो नहीं लगेगा, बस सिर्फ दो तीन मिनट आप इसको पकाएंगे। अभी दो मिनट ही मुझे हुए हैं इसको पकाते हुए और दो मिनट में ये कितना गाढ़ा हो चुका है, क्योंकि जो कोकोनट है वो काफ़ी सारा जो दूध का पानी है वो अब्जॉर्ब कर लेता है, इसके अंदर अपने अंदर सोक कर लेता है। तो इसीलिए ये बहुत जल्दी थिक हो जाता है, बहुत ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ती और बहुत ही जल्दी बर्फ़ी बन के रेडी हो जाती है, मतलब कि इंस्टेंट बर्फ़ी है ये। ये देखिए, अब इसको मैंने तीन से चार मिनट के लिए पका लिया है। तीन से चार मिनट में इस तरह से टाइट हो जाता है, बिल्कुल इस तरह से देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है ना, एकदम टाइट हो चुका है। थोड़ा सा इलायची का पाउडर इसके अंदर डालेंगे और थोड़ा सा चाहे तो घी इसके अंदर डाल सकते हैं। अगर आपको नहीं पसंद तो आप स्किप भी कर सकते हो। एक चम्मच यहाँ पे घी हमने डाला है, थोड़ा सा मॉइस्ट रखने के लिए, बर्फ़ी को सॉफ्ट रखने के लिए और थोड़ा अच्छा टेस्ट के लिए, ताकि हमारी बर्फ़ी जो है लॉन्ग टाइम तक ख़राब भी ना हो, इसीलिए यहाँ पे घी डाला है। अच्छे से मिक्स करेंगे और ये बर्फ़ी अब सेट होने के लिए रेडी है, तो इसीलिए मैंने अब गैस को बंद कर दिया है। अब गैस को बिल्कुल बंद कर दिया है। अब हम चलते हैं इसको बर्फ़ी को सेट करते हैं किसी भी ट्रे में या किसी थाली में, कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हो जो भी आपके पास हो इसको सेट करने के लिए। बर्फ़ी वाली ट्रे थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं इसको, तब तक के लिए हम क्या करेंगे, इस तरह का कोई केक टिन हो आपके पास, कोई थाली हो, कोई कोई भी चीज़ हो, उसके अंदर बटर पेपर लगा लेना है और अच्छे से ऑयल लगा देना है। बस इसके अंदर ये जो मिक्स है वो डाल देना है और अपने हाथों से अच्छे से इसको प्रेस कर देना है या फिर स्पैचुला से आप इसको प्रेस कर सकते हो और अच्छे से सेट करने के लिए इसको, मतलब कि सेट होने के लिए एक दो घंटे के लिए हमें इसको रख देना है। दो घंटे में ये इजीली सेट हो जाएगा। इसके अंदर कोई और ड्राई फ्रूट वगैरह भी डालना चाहें तो आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे अभी फ़िलहाल के लिए नहीं डाला, बाद में देखेंगे जब इसकी हम कटिंग करेंगे तो। अभी दो घंटे के लिए हम रख देते हैं इसको। तो दो घंटे के बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। दो घंटे के बाद हमारी बर्फ़ी बिल्कुल सेट है। अब इसको हम निकाल लेंगे। आप चाहो तो इसको ऐसे ही उल्टा करेंगे और ये बिल्कुल आराम से निकल के आ जाएगा, क्योंकि बटर पेपर तो अंदर लगा हुआ था तो ईजिली निकल के आ जाता है। ये देखिए बटर पेपर भी हटा लेते हैं और ये देखिए कितना परफेक्ट बर्फ़ी बनके रेडी है। इसकी कटिंग बहुत इजी है, जो जो मर्जी शेप में आपको अच्छा लगे वैसे आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। आप चाहो तो ट्रायंगल में, स्क्वायर में या फिर जैसे मर्जी आप इसकी कटिंग कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे बस स्क्वायर में इस तरह से पीसेस को कट कर लिया है, जैसे भी आपको अच्छा लगे वैसे कट कर लेना है। मैंने यहाँ पे बिल्कुल नॉर्मल रखा है, बिल्कुल नॉर्मल वे में मैं इसको कट कर रहा हूँ, बिल्कुल सिंपल तरीके से। ये देखिए दोस्तों, वैसे तो सबसे आसान रेसिपीज़ हलवाई वाली मेरे चैनल पे सभी बहुत सारी तरह की अपलोड है, लेकिन बहुत सारे रेसिपीज़ ऐसे हैं कि नहीं भी अपलोड है और मेरे दिमाग में भी ऐसे नहीं आ रहा कि मैं क्या बनाऊँ तो आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए कि बनाना क्या है और आपको क्या क्या देखना पसंद है इस चैनल पे कौन कौन सी मिठाइयाँ मैं अपलोड करूँ तो वो आप देखना चाहेंगे। तो आप मुझे कमेंट करके सारी मिठाइयों के नाम बताइए ताकि मैं जल्दी से जल्दी सारी मिठाइयों के वीडियोस अपलोड कर सकूँ। देखिए, हमने इसको निकाल के रख लिया है एक प्लेट में और इसको मैं तोड़ के दिखाऊँ तो आप देख सकते हो कितना सॉफ्ट और कितना परफेक्ट, एकदम मॉइस्ट बर्फ़ी है, मुंह में घुल जाने वाली बर्फ़ी है। इसके अंदर आप मावा भी डाल सकते हो, इसके अंदर हमने मावा का यूज़ नहीं किया है, सिर्फ काजू और मगज़ और सिर्फ कोकोनट है, ये तीन चीज़ें हैं। अब इसको सजाने के लिए आप चाहो तो यहाँ पे मगज़ लगा सकते हो इसके ऊपर से, चाहे ड्राई फ्रूट लगा सकते हो, जो भी आपको अच्छा लगे आप लगा सकते हो। तो ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर ऐसी और भी वीडियोस देखनी है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं और हमारे चैनल को इस सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको हलवाई वाली रेसिपीज़ डेली मिलती रहे। और हाँ, हमें Instagram और Facebook पे भी ज़रूर फॉलो करें, वहाँ पे भी आपको डेली वीडियोस मिलती रहेंगी। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ दोस्तों, एक बात और कि बहुत सारे लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब तो किया हुआ है, लेकिन बगल में आप चेक कर लो कि घंटी वाला बटन ज़रूर ऑन रखना ताकि जब भी हम वीडियोस अपलोड करें तो आपके पास सबसे पहले पहुँचे। अगर वो बेल आइकन है वो ऑल पे क्लिक है तो फिर ठीक है, अगर नहीं क्लिक है तो आप ऑल पे क्लिक कर लें ताकि आप सभी के पास हमारी वीडियोस पहुँचती रहे। Thank you so much.
तो दोस्तों कैसी लगी आप सभी को वीडियो? बाकी अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बगल में घंटी वाला बटन है ना उसको भी जरूर दबा लेना ताकि आप सभी को हमारी वीडियोस मिलती रहे और आगे भी मैं अपलोड करता रहूंगा video. Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.